है आप सभी का All exam guide guru पर। दोस्तों आपके लिए इस वीडियो में हम लेकर आए हैं प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर, जो कि हाल ही में प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछे जाने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से मिलकर बना है। ये टेस्ट एकदम फ्री है, तो आप इसको पूरा ज़रूर देखिए और चेक करिए कितने क्वेश्चंस आपसे बनते हैं। अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। फ्री प्रैक्टिस सेट पेपर है तो आपके दोस्त ज़रूर सॉल्व करेंगे और साथ साथ आपके लिए इन्फॉर्मेशन भी है। दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रात में 10:30 बजे मैं Unacademy पर लाइव क्लास लेने वाला हूं। रात में 10:30 बजे Unacademy पर होने वाली लाइव क्लास की लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करके रात में होने वाली 10:30 बजे से Unacademy की क्लास की लिंक पर क्लिक करके क्लास का नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। Unacademy की मैंने अपनी profile लिंक भी दे दी है, तो अगर आपके मोबाइल में ऑलरेडी Unacademy की एप्लीकेशन है तो गूगल प्ले स्टोर से आप Unacademy की रात में 10:30 बजे होने वाली क्लास की लिंक पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन करने के साथ साथ मेरी profile लिंक पर क्लिक करके मुझे फॉलो भी कर लीजिएगा, जिससे बाकी दूसरी क्लासेस में भी आप आ सकें। दोस्तों Unacademy की एप्लीकेशन अगर आपके मोबाइल में नहीं है तो इसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। ये एप्लीकेशन आसानी से गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। इस एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद में अपना मोबाइल नंबर डालिए, रजिस्टर्ड करिए, OTP आएगा। एप्लीकेशन जब चालू हो जाएगी तो मुझसे फ्री पढ़ने के लिए एग्जाम सेलेक्ट करने वाला ऑप्शन आएगा और उसमें आपको माई गोल्स मैनेज एग्जाम में जाकर मुझसे फ्री पढ़ने के लिए SSC exam select करना है। याद रखिएगा दोस्तों, मैं Unacademy पर SSC category में पढ़ाता हूं, तो इसीलिए आप सिर्फ और सिर्फ SSC exam ही सिलेक्ट करिएगा। जैसे ही आप SSC exam select करेंगे, आपसे आपकी एप्लीकेशन फ्री करने के लिए एक एनरोल कोड मांगा जाएगा और आपको कोड एंटर करना है AEGG। 4 अक्षर का ये कोड जैसे ही आप एंटर करेंगे Unacademy की एप्लीकेशन अनलॉक हो जाएगी और फिर आप मेरी हर क्लास में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई लिंक पर क्लिक करके और डायरेक्ट क्लास के लिंक पर क्लिक करके एंटर हो सकते हैं। तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें और आप भी रात में 10:30 बजे पर Unacademy की क्लास में ज़रूर आ जाइएगा। चलिए अभी हम टेस्ट सेट पेपर शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन नंबर 1 आपसे पूछा गया है, युगांतर पार्टी का नेतृत्व इनमें से किसने किया है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो युगांतर पार्टी का नेतृत्व जतेंद्र नाथ मुखर्जी ने किया है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी फसल रबी की फसल नहीं है इनमें से? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? तो यहाँ पर राइट आंसर है रबी की फसल इनमें से मूंगफली नहीं है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंगल महल कहलाने वाला क्षेत्र इनमें से कहां पर स्थित है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो जंगल महल कहलाने वाला क्षेत्र इनमें से पश्चिम बंगाल में है, राइट आंसर है। मकर रेखा नहीं गुजरती है कहां से? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो मकर रेखा जो है बोलीविया से नहीं गुजरती है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी पर मूलतः एक ही विशाल भूखंड था जिसे प्रारंभ में क्या कहा जाता था? राइट आंसर क्या है? तो पृथ्वी पर मूलतः एक ही विशाल भूखंड था जिसे प्रारंभ में पेंजिया के नाम से जाना जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। बलुआ पत्थर एक परतदार चट्टान है क्योंकि, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बलुआ पत्थर एक परतदार चट्टान है क्योंकि पानी के नीचे बनती है। ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेलेंस कहाँ पर है? तो ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेलेंस जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है। किस महाद्वीप में प्रति व्यक्ति भूमि सर्वाधिक है? तो प्रति व्यक्ति भूमि सर्वाधिक ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में है। दक्षिणी आल्प्स पर्वतमालाएं कहां पर स्थित हैं? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो दक्षिणी आल्प्स पर्वतमालाएं न्यूजीलैंड में स्थित है, सही उत्तर हो जाएगा। किस महाद्वीप को शीप द्वीप भी कहा जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा शीप द्वीप के नाम से फरो आइलैंड को भी जाना जाता है। भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व किसका करता है? तो भारत में पंचायती राज जो है इन सभी का, शक्तियों का विकेंद्रीकरण, लोगों की हिस्सेदारी, सामुदायिक विकास, इन सभी का प्रतिनिधित्व करता है। पंचायती चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? राइट आंसर क्या है? तो पंचायती चुनाव कराने के लिए निर्णय जो है राज्य सरकार के द्वारा लिया जाता है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस संशोधन द्वारा मिजोरम को राज्य का दर्जा दिया गया? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मिजोरम को राज्य का दर्जा जो है 53वें संविधान संशोधन के तहत दिया गया, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कामराज योजना का उद्देश्य क्या था? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? तो कामराज योजना का उद्देश्य जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को जीवंत बनाना था। राजनीतिक दलों को संवैधानिक मान्यता प्रथम बार कब मिली थी? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो राजनीतिक दलों को प्रथम बार जो है मान्यता जो है ये 1985 में मिली थी। दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध किससे है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? राइट आंसर हो जाएगा दिनेश गोस्वामी का संबंध जो है, समिति का संबंध निर्वाचन सुधारों से है। भारतीय व्यापार में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार समाप्त कब कर दिया गया? तो भारतीय व्यापार में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार 1813 में समाप्त कर दिया गया। पूना पैक्ट किससे संबंधित था? सही उत्तर क्या है? तो पूना पैक्ट जो है दलित वर्ग से संबंधित था, राइट आंसर है। जिया तरंग आंदोलन कहां पर प्रारंभ हुआ? क्या उत्तर हो जाएगा? तो जिया तरंग आंदोलन जो है मणिपुर में प्रारंभ हुआ। कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की घोषणा सबसे पहले कहां की थी? तो कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की घोषणा सबसे पहले लाहौर में की थी। तमिल में महाभारत के सर्वप्रथम अनुवादक कौन थे? तो तमिल में महाभारत के सर्वप्रथम अनुवादक पेरू देवनार जी थे। सूक्ष्म लघु मध्यम उद्योग संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? तो राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए 1954 में सूक्ष्म लघु उद्यम मध्यम उद्योग की स्थापना हुई। साफ रात मेघीय रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है, किस कारण से? तो साफ रात मेघीय रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है विकिरण के कारण से। किस देश में सर्दियों के मौसम में वर्षा होती है? तो सर्दियों के मौसम में नॉर्वे में वर्षा होती है। टेरासोसा का प्रारूपिक विकास उस भूमि में होता है जिसमें, तो टेरासोसा का प्रारूपिक विकास उस भूमि में होता है जिसमें चूना पत्थर होता है। भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में भारी वर्षा कब होती है? तो भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में भारी वर्षा शीत ऋतु में होती है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाया जा सकता है? तो लोक सेवा आयोग के सदस्य को अनुच्छेद 317 के अंतर्गत हटाया जा सकता है। संसद में पहला लोकपाल विधेयक जो है कब रखा गया था? तो संसद में पहला लोकपाल विधेयक जो है 1968 में रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रायः किसकी सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा प्रायः जो है गवर्नर की सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन जो है वो लागू होता है। प्राकलन समिति संसद के किस सदन के सदस्यों से गठित की जाती है? राइट आंसर क्या है? तो प्राकलन समिति संसद के सदस्य लोकसभा के सदस्यों को मिलाकर गठित की जाती है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ था? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन हुआ था सितंबर 1946 में। किसने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहा था? राइट आंसर क्या है? तो सुभाष चंद्र बोस को देश नायक जो है रविंद्रनाथ टैगोर जी ने कहा था। राइट आंसर हो जाएगा। सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन बना था? तो सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र के बाद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद जी बने थे। निम्न में से मंदाकिनी नदी के किनारे क्या अवस्थित नहीं है? राइट आंसर क्या है? तो मंदाकिनी नदी के किनारे गोविंद घाट स्थित नहीं है। तो दोस्तों ये था आपका प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर। क्या स्कोर रहा जरूर शेयर करें और रात में 10:30 बजे Unacademy पर होने वाली क्लास की लिंक पर क्लिक करके Unacademy की क्लास में ज़रूर रात में 10:30 बजे जुड़िए और हमारे साथ पढ़िए Unacademy पर फ्री। ठीक है, तो चलिए हम आपसे मिलते हैं रात में 10:30 बजे वाली क्लास में Unacademy पर। तो आइए सभी अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिए लिंक। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। Thank you so much.